नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का EXAMACHIEVEMENT में। मैं करुणा class12th के स्टूडेंट्स के लिए लेकर आई हूँ बंगाल शैली के चित्रों का अध्ययन। दोस्तों, ये PAINTING SUBJECT का chapter-07 है। इससे पहले chapter-06 में हमने बंगाल शैली के बारे में जाना कि बंगाल शैली क्या थी, इसके प्रणेता कौन थे, ये शैली किससे प्रभावित थी। और अगर आप लोगों ने मेरी वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ आप इससे पहले chapter-06 पर बेस्ड वो वीडियो देख लें, जिससे कि आप बंगाल शैली के बारे में जान पाएँ। अब बात करते हैं बंगाल शैली में बने चित्रों के बारे में। तो इसके अंदर पहला चित्र जो हमको हमारे सिलेबस में दिया हुआ है वो है यात्रा का अंत। दोस्तों, यात्रा का अंत चित्र यहाँ पर हम एक बार देख लेते हैं। ये देखिए, थोड़ा सा छोटा कर देती हूँ। इसके अंदर एक ऊंट को चित्रित दिखाया है चित्रकार ने, जो कि लगभग, अ, बिल्कुल थका हुआ है, मरणासन अवस्था में है, मरने वाली दशा में है, थकान से इसका बहुत बुरा हाल हो चुका है। ये आगे के घुटनों, मतलब आगे के जो दो पैर हैं उसके घुटनों के बल लगभग जमीन पर निढाल होकर पड़ा हुआ है और इसकी कमर पर बहुत सारा बोझ, जो कि हम कह सकते हैं जिम्मेदारियों का बोझ, लदा हुआ है। बैकग्राउंड जो है वो हल्के नारंगी, मतलब गहरे नारंगी और लाल रंग से दिखाया है और जो, अ, नीचे का हिस्सा है, जमीन का हिस्सा है, वो थोड़ी पथरीली ब्राउन कलर की जमीन यहाँ पर दिखाई हुई है। दोस्तों, इस चित्र के चित्रकार का नाम है अवनींद्रनाथ टैगोर। हाँ जी, वही अवनींद्रनाथ टैगोर जिन्होंने बंगाल शैली की स्थापना करी और वही अवनींद्रनाथ टैगोर जिन्होंने बंगाल शैली में वॉश पद्धति की शुरुआत करी। और ये जो चित्र आप देख रहे हो ये वॉश पद्धति में ही बना हुआ है। बात कर लेते हैं इस चित्र की डिटेलिंग की। तो दोस्तों, चित्र का नाम है यात्रा का अंत, चित्रकार हैं अवनींद्रनाथ टैगोर और ये बना हुआ है कागज पर जल रंग से और इसका समय होगा 1937 ईस्वी। क्योंकि बंगाल शैली आधुनिक काल की शैली थी, इसलिए इसका जो काल गिना जाएगा वो आधुनिक काल गिना जाएगा। और क्योंकि ये वॉश तकनीक में बना हुआ है इसलिए इसकी तकनीक होगी टेम्परा प्लस वॉश। मैं यहाँ पर आपको टेम्परा और वॉश के बारे में थोड़ा सा बताना चाहूँगी। टेम्परा और वॉश क्या होता है? वॉश तो हम इससे पहले पढ़ ही चुके हैं, ठीक है। आवश्यकता अनुसार शीट को बार-बार, अ, पानी में भिगाना और फिर उसको सुखा करके दोबारा से रंग लगाना और फिर हल्के रंग, रंग की वार्निश कर देना लास्ट में, जिससे धुंधला सा वातावरण तैयार हो जाए चित्र में।
टेम्परा इससे पहले हमने पढ़ी है फर्स्ट टर्म में, जब हम रंगों के अंदर सफ़ेद और गहरा भूरा रंग मिला देते हैं, कलर को अपारदर्शी बना देते हैं। वॉश और टेम्परा तकनीक का एक साथ प्रयोग बहुत कम चित्रों में किया जाता है। तो जब हम किसी भी वॉश तकनीक के चित्र में सफ़ेद या काले रंग का मिश्रण करके चित्र में कलर करते हैं तो वो तकनीक कहलाती है टेम्परा और वॉश। वॉश चित्रण तकनीक में हम काले और सफ़ेद रंग का प्रयोग नहीं करते हैं और अगर हमने वॉश चित्रण में काले और सफ़ेद रंग का प्रयोग किया है तो वो हमारा हो जाता है टेम्परा और वॉश। आशा करती हूँ आपको ये समझ आया होगा। और ये चित्र वर्तमान में कहाँ सुरक्षित है? राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में। इस चित्र के बारे में हम जान लेते हैं तो 1937 में अवनींद्रनाथ टैगोर ने इस चित्र का निर्माण किया। वॉश और टेम्परा तकनीक से इस चित्र को बनाया और इन दोनों ही तकनीक में जल रंगों की आवश्यकता होती है तो जल रंग प्रयोग में लाए। और बंगाल पत्रिका प्रवास में प्रकाशित होने के बाद कला की इस महान कृति को पहली बार पहचान मिली। इसका मतलब क्या है कि अवनींद्रनाथ टैगोर जी का ये वाला चित्र बंगाल पत्रिका जिसका नाम प्रवास था उसके अंदर प्रकाशित किया गया था। इस चित्र में ऊंट को पीले और भूरे रंग से दिखाया गया है। उसकी पीठ पर भारी भरकम सामान लदा हुआ है ऐसा दिखाया गया है और उस सामान का रंग नीला, काला, भूरा और पीला है। इसके अतिरिक्त ऊंट को रस्सियों से बंधा हुआ दिखाया गया है। ऊंट की दशा भूखा प्यासा थका हुआ है। कष्टों से उसकी आंखें आधी खुली हैं और आधी बंद हैं। शरीर निढाल पड़ा है। इसी कारण इस चित्र को नाम दिया गया है यात्रा का अंत। ऊंट की पीठ पर लदा भारी बोझ मालिक द्वारा किए जा रहे चरम शोषण व जुल्मों का प्रतीक यहाँ पर दिखाया गया है। इसके बाद भी जानवर अपने मालिक के प्रति वफादार बने रहना चाहता है, इसलिए पूरी हिम्मत व साहस के साथ वो फिर से उठने का प्रयास करता है। ऐसी छवि चित्रकार ने इस चित्र में ऊंट की चित्रित की है। इसके अतिरिक्त ऊंट जहां पर गिरा हुआ है उसके नीचे पत्थरों को नीले और गहरे भूरे रंग की आभा प्रदान की गई है। पृष्ठभूमि में लाल, पीले व भूरे रंग का उचित संयोजन के साथ चित्रण किया गया है, जो कि रेगिस्तान में सूर्यास्त को दिखाता है। तो दोस्तों, ये था इस चित्र का विवरण। इसके साथ ही जान लेते हैं कि अवनींद्रनाथ टैगोर कौन थे।
अवनींद्रनाथ टैगोर एक बहुत ही बड़े धनाढ्य और धन संपन्न परिवार में इन्होंने जन्म लिया। इनके पिता गुणेंद्रनाथ थे और इनके चाचा जी रविंद्रनाथ टैगोर थे। हाँ जी, वही रविंद्रनाथ टैगोर जिन्होंने जनगण मन की रचना की है और जिनको भारत में सर्वप्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया उनकी पुस्तक गीतांजलि पर, और उन्हीं के भतीजे हुए अवनींद्रनाथ टैगोर। अवनींद्रनाथ टैगोर का जन्म 1871 7 अगस्त में हुआ और कहाँ हुआ? जोड़ासाकू, कलकत्ता में। इसके अतिरिक्त जिस तरह से इसके इनके परिवार में सभी लोग कला प्रेमी थे, इसी तरह अवनींद्रनाथ टैगोर भी बड़े कला प्रेमी हुए और कला के प्रति समर्पित हुए। उस समय, जिस समय भारतीय कला परंपरा और ब्रिटिश दुष्प्रचारकों के कारण बिल्कुल ही तुच्छ श्रेणी में आ गई थी या इसका पतन हो चुका था, उस समय अवनींद्रनाथ टैगोर ने भारतीय कला को एक नई दिशा प्रदान की बंगाल शैली के रूप में, जिसको हम आधुनिक भारतीय चित्रकला के रूप में भी जानते हैं। अवनींद्रनाथ ने अपने चित्रों में प्राकृतिक दृश्य, लोक पर्व, इतिहास, जनजीवन, कृष्ण लीला, सभी चित्र, पुराण और अनेक कथाओं को टेम्परा और वॉश तकनीक में, जो कि जापानी तकनीक कहलाती है, उसमें चित्रित किया। इनके द्वारा बनाए गए कुछ प्रमुख चित्र हैं भारत माता, गणेश जननी, बुद्ध का जन्म, बुद्ध और सुजाता, तिष्य रक्षिता, ताजमहल, शाहजहां की मृत्यु और जीवन संध्या। दोस्तों, जीवन संध्या चित्र यात्रा का अंत चित्र का ही दूसरा नाम है और यात्रा का अंत चित्र वही जिसका विवेचन अभी हम कर रहे हैं। कहा तो यह भी जाता है कि रविंद्रनाथ, जो कि इनके चाचा हुआ करते थे, जब उनकी मृत्यु हो गई तो उनकी याद में अवनींद्रनाथ टैगोर ने इस चित्र को बनाया और ये उनके जीवन का अंतिम चित्र कहा जाता है, क्योंकि इसके बाद उन्होंने अपने ब्रश का त्याग कर दिया था। इसी चित्र को जीवन संध्या नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, बात करते हैं दूसरे चित्र की। चित्र का नाम है शिव तथा सती।
तो दोस्तों, शिव विषयों पर चित्र जिस बंगाल शैली के आर्टिस्ट ने बनाए उनका नाम था नंदलाल बोस। तो कहीं पर भी कंफ्यूज होने की बात नहीं है। अगर शिव या शिव की पत्नी उमा या पार्वती पर संबंधित कोई चित्र अगर पूछा जाए किसका है तो वो होगा नंदलाल बसु या नंदलाल बोस का। देख लेते हैं एक बार इस चित्र को। तो दोस्तों, ये चित्र भी वॉश पद्धति में ही बना हुआ है। इसके अंदर दो आकृतियों को दिखाया गया है, एक पुरुष और एक महिला। पुरुष आकृति को शिव के रूप में और महिला आकृति को सती के रूप में चित्रित किया गया है। पुरुष आकृति के पीछे प्रकाश पुंज दिखाया गया है और माथे पर चंदन सफेद टीका चित्रित किया गया है। गले में सर्प की माला है, बालों का जूड़ा है और लंबे बाल दिखाए गए हैं। पुरुष का शरीर अर्धनग्न है और स्त्री जो कि सती के रूप में यहाँ पर चित्रित की गई हैं, उनको भगवान शिव ने अपने गोद में लिटाया हुआ है। सती का शरीर निढाल पड़ा हुआ है, जैसा कि मृत्यु के बाद होता है। शरीर में जीवन की कोई किरण चित्रकार ने चित्रित नहीं की है। सती के चित्र को चित्रकार ने साड़ी में दिखाया है और जो उसने आभूषण पहने हुए हैं वो भी एक दिशा में गिरते हुए प्रतीत होते हैं। तो दोस्तों, आप देख लेते हैं इस चित्र की बारीकियों को। तो चित्रकार का नाम है नंदलाल बोस और ये भी क्योंकि बंगाल शैली का चित्र है इसलिए आधुनिक काल का ही माना जाएगा। कागज पर बना है और उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में इस चित्र को बनाया गया था। सेपिया रंग, सेपिया रंग से आप यहाँ पर परेशान ना हो। सेपिया रंग यहाँ पर जल रंगों को ही कहा गया है और ये जल रंग से बना हुआ है। इस चित्र का आकार तिरालीस बाय छप्पन सेंटीमीटर है और वर्तमान में ये चित्र राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। अगर आप इसे देखना चाहते हैं तो आप राष्ट्रीय संग्रहालय न्यू दिल्ली जा सकते हैं। दोस्तों, एक चीज़ मैं यहाँ पर बताना चाहूँगी कि चित्र की जो लंबाई होती है वो ज़्यादा होती है और जो चौड़ाई होती है कम होती है। तो लंबाई यहाँ पर छप्पन होगी और चौड़ाई यहाँ पर तिरालीस होगी। विवरण में आ जाते हैं। तो नंदलाल बोस ने भगवान शिव तथा उनकी पत्नी सती, जिनको पार्वती भी कहा जाता है, उनसे संबंधित एक पौराणिक घटना को दिखाया है और ये घटना वही है जिसके अंदर जब सती अपने पिता दक्ष के यज्ञ में जाती हैं बिना अनुमति के और उसके बाद वहाँ पर अपने पति का अपमान होते देखती हैं, तो उस अपमान को सहन ना कर पाने के कारण माता सती अपने शरीर का त्याग कर देती हैं और उसी घटना को यहाँ पर नंदलाल बोस ने दिखाया है। कागज पर पीले, भूरे, बैंगनी तथा लाल रंगों की विभिन्न आभाओं का प्रयोग इस चित्र में किया गया है। चित्र के पृष्ठ भाग में भूरे व पीले रंगों की हल्की व गहरी आभाओं का प्रयोग चित्रकार ने किया है। इसके अतिरिक्त भगवान शिव व सती को प्रमुखता से इस चित्रकार ने दिखाया है और भगवान शिव की जो मुद्रा है वो उदास उदास मुद्रा में या चेहरे का भाव कह लो कि चेहरे पर जो भाव है वो उदासीनता का भाव है। शिव को बैठी हुई मुद्रा में दिखाया गया है और सती के मुरझाए चेहरे को असहाय भाव से निहारते हुए अपनी दोनों बाहों से सती के शरीर को सहारा देते हुए भगवान शिव यहाँ पर चित्रित किए गए हैं। सती उनके बाएं घुटने पर मूर्छित अवस्था में लेटी हुई हैं। गले, कानों, बाजू व कलाई में आभूषण व हल्के रंग की साड़ी उन्होंने बांधी हुई है। शिव के सर के पीछे हल्के पीले रंग का आभा मंडल दिखाया गया है। उनका मस्तक जो है वो उजला, जैसा कि मैंने कहा, सफ़ेद रंग से दिखाया गया है और उनके बाल बंधे हुए हैं किंतु दोनों कंधों के पास फैले हुए हैं, जैसा कि हम शिव की विभिन्न प्रतिमाओं में देखते हैं। शिव के गले में हार है, सांप है और उनका धड़ यानी कि शरीर थोड़ा भारीपन लिए हुए है। चित्र का अग्रभाग बैंगनी है व सफ़ेद रंगों के मिश्रण के द्वारा अस्पष्ट यानी कि वही जो कि विशेषता है वॉश चित्रण पद्धति की, हल्का धुंधलापन लिए हुए है। तो दोस्तों ये था विवरण शिव और सती चित्र का। अब हम बात कर लेते हैं नंदलाल बोस के बारे में। तो नंदलाल बोस, इनका जन्म 3 दिसंबर अठारह सौ तिरासी को मुंगेर खड़गपुर में हुआ था। कलकत्ता के कला विद्यालय में अध्ययन करते समय इनका परिचय विद्यालय के उप प्राचार्य यानी कि वाइस प्रिंसिपल अवनींद्रनाथ टैगोर जी से हुआ, जहां पर इन्होंने बंगाल चित्र शैली के बारे में सीखा और उस पर आगे काम किया। अवनींद्रनाथ के सहयोग से इन्होंने अंग्रेज भित्ति चित्रकार यानी कि अंग्रेजी भित्ति चित्रकार यानी कि लेडी हरिंगम के दल में शामिल होकर या उनकी अध्यक्षता में भी हम कह सकते हैं अजंता और बाघ चित्रों की अनुकृति की। दोस्तों अजंता और बाघ आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा है, ये गुफा चित्र हैं और प्रतिकृति होता है किसी चित्र को देखकर उसकी नकल तैयार करना, तो इस तरह का काम भी नंदलाल बोस ने किया है लेडी हरिंगम के नेतृत्व में। इस तरह इनको भारतीय कला की उत्कृष्ट कलाकृतियों के संपर्क में आने का अवसर मिला। यहीं से इनकी कलात्मक शैली में व्यापक परिपक्वता व परिवर्तन आए। इनके प्रमुख चित्रों की अगर हम बात करें तो वो होंगे सती, विषपान करते हुए शिव, पार्थसारथी, बुद्ध की वापसी, स्वर्ण कलश, शिवलोक, सुजाता, उमा, वीणावादिनी, अर्धनारीश्वर, वृक्षारोपण, शिव सती, माँ और बच्चा। इनका एक चित्र है यहाँ पर डांडी मार्च, जो कि इनका लीनोकट चित्र है। लीनोकट दोस्तों छापा चित्रकला की एक विधा होती है, यानी कि ये चित्र ना होकर के एक छापा चित्र है जो कि लीनोकट से तैयार किया गया है। लीनो रबड़ की मोटी शीट को कहा जाता है। नंदलाल बोस 1920 में कलकत्ता भवन के प्राचार्य नियुक्त हुए थे। कई विश्वविद्यालयों ने इन्हें विशेष उपाधियों से सम्मानित किया तथा 1961 में भारत सरकार ने इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित भी किया था। कला की दृष्टि में तीन बहुत बड़े अवार्ड्स माने जाते हैं। सबसे पहले पद्म श्री, फिर पद्म भूषण और तीसरा पद्म विभूषण। तो इनको सबसे पहले पद्म भूषण दिया गया भारत सरकार के द्वारा। दोस्तों बात कर लेते हैं अपने तीसरे चित्र की, जो कि आपकी स्क्रीन पर है। बहुत ज़्यादा सुंदर चित्र है ये और इस चित्र का नाम है राधिका, जिसको हम धूमिल राधिका भी बोलते हैं। इस चित्र के चित्रकार हैं अब्दुल रहमान चगतई। इस चित्र को बारीकी से एक बार हम जरूर देखेंगे तो वही वॉश पद्धति में बना हुआ चित्र है। एकदम से घना कोहरा या फिर धूमिल वातावरण, रहस्यमयी वातावरण चित्र में उत्पन्न किया गया है। चेहरा, महिला का चेहरा नीचे की तरफ झुका हुआ है अपने उल्टे हाथ पर और अध खुली बड़ी आंखें, एक चश्म चेहरा, एक चश्म चेहरा दोस्तों होता है जिसके अंदर सिर्फ एक आंख को दिखाया जाता है। चित्र में सिर्फ एक आंख नजर आ रही है, इट मीन्स ये एक चश्म चेहरा है। मोटे पतले पलटदार होठ हैं, पैनी नाक है, कानों में गले में आभूषण है, हाथों में चूड़ियां हैं और इन्होंने पीले रंग की धोती यानी कि साड़ी पहनी हुई है, नारंगी लाल रंग का ब्लाउज इन्होंने पहना है। बहुत ही ज़्यादा कोमल तरीके से रेखाएं, कोमल रेखाएं, लयदार रेखाओं से एक नारी शरीर को यहाँ पर चित्रित किया गया है।
देख लेते हैं दोस्तों चित्र की डिटेलिंग। तो मोहम्मद अब्दुल रहमान चुगताई का ये चित्र है और इन्होंने इसे कागज़ पर जल रंग से बनाया है। 1940 ईस्वी में उन्होंने इस चित्र को बनाया है। आधुनिक काल का चित्र ये कहलाएगा। टेम्परा वॉश तकनीक का ये चित्र है और राष्ट्रीय संग्रहालय में सुरक्षित है। दोस्तों, कुछ हमको करने की ज़रूरत ही नहीं है। किस बारे में कि कौन सा चित्र कहाँ रखा हुआ है। आपकी बुक में लगभग जितने भी चित्र दिए हुए हैं वो सभी के सभी राष्ट्रीय कला संग्रहालय नई दिल्ली में रखे हुए हैं, सिवाय एक चित्र के जिसका नाम है समुद्र का मान मर्दन करते श्री राम। इस चित्र को हम आगे पढ़ेंगे। अब बात कर लेते हैं इस चित्र की डिटेलिंग की। तो दोस्तों, अब्दुल रहमान चुगताई ने इस चित्र को जल रंग की टेम्परा और वॉश विधि से 1940 ईस्वी में बनाया। इसमें उन्होंने राधिका के मन के भावों को दिखाया है कलात्मक ढंग से। प्रेमवश आधी खुली आंखें, झुकी हुई गर्दन, पीठ तक फैले हुए बाल, गले से सटी मोतियों की दो लड़ियों वाली माला या फिर हार, उसमें नीचे की ओर लटका हुआ विशेष अलंकरण, लाल पारदर्शी चोली से झांकते हुए उनका वक्ष स्थल और इसके अतिरिक्त धागे से बंधा एक सुंदर अलंकरण, दोनों हाथों में चूड़ियां आभूषण पहने हुए दाहिना हाथ नीचे की ओर लटका हुआ है, लेकिन कोमलता के साथ कमल पुष्प को संभाल रखा है। उस पर श्री कृष्ण की उपस्थिति दर्शाती मधुमक्खी तथा दूसरे हाथ के पुष्प को मुख से लगाकर कोमलता का एहसास करते हुए यहाँ पर धूमिल राधिका को चित्रित किया गया है, जिन्होंने कमर के नीचे हल्के बैंगनी रंग से पारदर्शी लहंगे को आगे की ओर दूर तक फैला रखा है। पीले रंग की चुनरी जो कि पीठ व लहंगे से बहुत हद तक ढकी हुई है, उसमें गहरे भूरे व लाल रंग की बारीक रेखाओं से उसकी किनारी, जिसको हम बॉर्डर कहते हैं, बनाया हुआ है। आकृति के आधे हिस्से पर पास रखे हुए दिए का प्रकाश एक विशेष चमक से दिखाया हुआ है। वस्त्रों की सिलवटें उसी रंग को गहरा करके दिखा दी गई हैं। अलंकृत दिए को जलते हुए प्रकाशित होते हुए दिखाया गया है। उसके प्रकाश से प्रकाशित भाग को चमक के साथ लाल पीले रंगों के उचित संयोजन से दिखाया गया है तथा दूरवर्ती भागों को काले, लाल व पीले रंग की मिश्रित आभाओं से रंगा गया है।
चुगताई ने इस चित्र को बहुत खूबसूरती से, रंगों की सौम्यता से व रेखाओं की लयमता, लयात्मकता से चित्रित किया है। दोस्तों, ये था इस चित्र का विवेचन। अब हम देख लेते हैं कि अब्दुल रहमान चुगताई कौन थे। तो इनका जीवन समय था अठारह सौ सत्तानवे से लेकर उन्नीस सौ पिछहत्तर ईस्वी। दोस्तों, इनका जन्म अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में लाहौर में हुआ था। इनके पूर्वजों ने ताजमहल, लाल किला, जामा मस्जिद जैसी विश्व प्रसिद्ध मुगल कालीन इमारतों की रूपरेखा तैयार करने में महत्वपूर्ण निभाई थी। यानी कि इनके पूर्वज भी अव्वल दर्जे पर कलाकार रह चुके थे। तो अब्दुल रहमान ने अपनी इच्छा शक्ति के बल पर विश्व स्तरीय चित्रकारी के गुण सीखे थे, यानी कि इन्होंने किसी स्कूल से कला को नहीं सीखा। यूरोप की चित्रशैली इनको बेजान लगी, इसलिए इन्होंने वापस भारत लौटकर उकील बंधुओं से, जो कि शारदा चरण उकील थे और ये थे किसके शिष्य, अवनींद्रनाथ टैगोर के, उनसे उन्होंने जापानी वॉश तकनीक को सीखा। इन्होंने इसी वॉश तकनीक से चित्र में रुमानियत, रुमानियत होती है एक तरह से खासियत या फिर धूमिल वातावरण, रहस्यमयी वातावरण जिसको हम बोलेंगे, विकसित करने की कोशिश की। इनके चित्रों की विषय वस्तु एक और हिंदू मिथक पर आधारित थी, तो दूसरी ओर मिर्जा गालिब, इकबाल व उमर खयाम के काव्यों पर भी आधारित थी। अपने चित्रों की प्रदर्शनी चुगताई ने लंदन में, पेरिस में, बर्लिन में, फिलाडेल्फिया में आयोजित की। इसलिए इन्हें विश्व प्रसिद्ध कलाकारों से मिलने का अवसर मिलता रहा, जिससे इनकी चित्रकला और अधिक परिपक्व हो गई। देश का विभाजन होने के बाद ये लाहौर में जाकर बस गए। दोस्तों, ये थे हमारे अब्दुल रहमान चुगताई। हमारा लास्ट चित्र है मेघदूत। मेघदूत चित्र को हम यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर दो महिला और पुरुष आकृति को आसमान में बादलों पर सैर करते हुए दिखाया गया है। नीले रंग का स्वच्छंद आसमान, उड़ते हुए सफ़ेद पंछी और बादलों का रथ एक तरह से यहाँ पे बनाया है चित्रकार ने। जो पुरुष आकृति है वो आगे बैठी हुई है और महिला आकृति पीछे से पुरुष आकृति को पकड़ के बैठी है, जैसे कि आजकल महिलाएं बाइक पर बैठती हैं। यहाँ पर ये जो बादल है एक तरह से बाइक बने हुए हैं इन दोनों के बाल घुंघराले हैं, कानों में कुंडल और बहुत सारे आभूषण इन्होंने पहने हुए हैं। दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर हमें सवा आँख, सवा आँख का मतलब मतलब वन बाय फोर जो हो गया ना, वन और वन बाय फोर, सवा आँख दिख रही है, तो इट मीन्स ये सवा चश्म चेहरे यहाँ पर चित्रकार ने बनाए हुए हैं। देख लेते हैं इसकी डिटेलिंग एक बार नीचे। तो मेघदूत और चित्रकार का नाम है राम गोपाल विजयवर्गीय, कागज पर जल रंग से बना है, 1940 में बना है, आधुनिक काल का चित्र है, टेम्परा और वॉश पद्धति में बना है और ये भी राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में रखा हुआ है। तो 1940 ईस्वी में राम गोपाल विजयवर्गीय द्वारा चित्रित मेघदूत श्रृंखला का है। तो दोस्तों ये एक श्रृंखला पर चित्र बने हुए हैं। श्रृंखला क्या होती है दोस्तों? मतलब जो एक ही विषय पर कई चित्र बनाए जाते हैं उसको हम श्रृंखला बोल देते हैं। तो इस चित्र को रंगों के बेहतरीन संयोजन के साथ कलात्मकता ढंग से चित्रित किया गया है। नीले आकाश में विशेष लयात्मकता के साथ उड़ते हुए सफ़ेद कपासी बादलों पर सवार प्रेमातुर यक्ष व यक्षिणी को वास्तविक रंग संयोजन से दिखाया गया है। यक्ष के घुंघराले बाल हैं, कानों में मोतियों के कुंडल हैं, गले में मोतियों का हार है, बेहतरीन शारीरिक संरचना है, मुख पर मुस्कान है, हाथों व उंगलियों में कोमलता का एहसास है, दाहिने हाथ में कमल पुष्प को पकड़े हुए हैं, हरे रंग की आभाओं से युक्त वस्त्र इन्होंने पहने हैं, बारीक रेखाओं से लय दिखाने का प्रयास यहाँ पर चित्रकार ने किया है। यक्षिणी को यक्ष के पीछे उसकी पीठ से सटकर बैठे हुए दिखाया गया है। उसका दाहिना हाथ यक्ष के वक्ष पर इस तरह से रखे हुए दिखाया गया है मानो दो प्रेमी आलिंगन बद्ध हो। यक्षिणी के बाल सफेद फूलों वाले जूड़ों से बंधे हुए दिखाए गए हैं। मोतियों का हार उसके गले की सुंदरता को बढ़ा रहा है। गुलाबी रंग के वस्त्र से उसने अपने वक्ष स्थल को ढका हुआ है। कमर के पीछे पीला आभायुक्त वस्त्र पहना हुआ है जिस पर कि चित्रकार ने सिलवटों को दिखाया है। पैरों में पायल तथा हाथों में बाजूबंद के साथ साथ आंखों में प्रेम व होठों पर प्रसन्नता का भाव दिखाई पड़ता है। आकाश का रंग ऊपर से नीला तथा नीचे बादलों के पास हल्का होता जाता है। चार सफेद पक्षियों को अग्रभाग में उड़ते हुए दिखाया गया है।
वॉश एवं टेम्परा तकनीक से बने बंगाल शैली के इस चित्र में कोमलता के भाव के साथ साथ मनमोहक व मनभावन रंगों का बेहतरीन संयोजन है। तो दोस्तों, इसी के साथ एक बार बात कर लेते हैं चित्रकार राम गोपाल विजयवर्गीय के बारे में। तो राम गोपाल विजयवर्गीय का जन्म 1905 में सवाई माधोपुर जिले में एक छोटे से गांव करौली में हुआ था। इसके अतिरिक्त जो इनके पिता थे भंवरलाल, उनकी रुचि को ध्यान में रखते हुए उन्होंने राम गोपाल विजयवर्गीय को Maharaja school of arts and craft में अध्ययन के लिए भेज दिया। और ये स्कूल कहाँ है? जयपुर में। यहाँ पर इनको गुरु मिले शैलेंद्रनाथ डे और ये भी बंगाल शैली के कलाकार थे। अपने कला को शांत करने के लिए या अपने इंटरेस्ट में डूबे रहने के कारण ये दिन रात चित्र रचना करते रहते थे। और संयोग से कलकत्ता से प्रकाशित होने वाली अंग्रेजी पत्रिका मॉडर्न रिव्यू के संपादक रामानंद चटर्जी ने इनके द्वारा बनाए गए चित्र, जिसमें तीन नारियां सिर पर घड़ा लिए हुए थीं, को प्रकाशित कर दिया और इसी से इनको पहचान मिली। इसके बाद इन्होंने अपने बनाए चित्रों को विभिन्न प्रतिकाओं में, पत्रिकाओं में प्रकाशन के लिए भेजा और वो चित्र थे विशाल भारत, सरस्वती, चांद, माधुरी के अलावा गुजराती, बंगला व उर्दू पत्रिकाओं में भी इनके चित्र प्रकाशित हुए। विजयवर्गीय जी की रचनाओं के मुख्य विषय थे अभिज्ञान शकुंतलम, जिसको लिखा था कालिदास ने, मेघदूत, कुमार संभव, उमर खयाम, बिहारी सतसई इत्यादि। रामगोपाल विजयवर्गीय बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे। इनकी हिंदी व ब्रज भाषा में तीन कविता संग्रह, कहानियों का संग्रह, एक संकलन तथा कला विषय पर लगभग दर्जनों पुस्तकें प्रकाशित हो चुकी हैं। विजयवर्गीय जी की अभिसार निशा नामक कविता संग्रह पर राजस्थान अकादमी ने कविता पुरस्कार से भी इनको सम्मानित किया है और उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में उन्हें भारत सरकार ने पद्म पद्मश्री उपाधि से भी सम्मानित किया है। तो दोस्तों, इसी के साथ बंगाल शैली के चित्रकार और उनके प्रमुख चित्र ये चैप्टर खत्म होता है। आशा करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। दोस्तों, इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए प्लीज़ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। धन्यवाद दोस्तों।